साहित्य के क्षेत्र में काव्य के महत्वपूर्ण अंगों में रस को माना जाता है। रसात्मकम वाक्यम इति काव्यम, ऐसे साहित्याचार्यों का कहना है। रस के चार अंग होते हैं। मन में हमेशा सुप्त अवस्था में रहने वाले वो भाव जो स्थायी होते हैं, जो निश्चित माहौल पाकर जागृत होते हैं, जिस स्थायी भाव की जागृति होता है उससे संबंधित रस का निष्कासन होता है। वर्तमान में ग्यारह प्रकार के स्थायी भाव से ग्यारह रस जो है वो माने जाते हैं। स्थायी भाव को जगाने का कारण होता है हमारा विभाव, जिसके दो पक्ष हैं, आलंबन और उद्दीपन। आलंबन के दो पक्ष हैं, आश्रय जिसके मन में वो भाव जाग रहा है, विषय जिसको देखकर वो भाव जाग रहे हैं, और उद्दीपन वो माहौल होते हैं जिसके द्वारा आश्रय के मन में विषय को देखकर वो भाव जागता है। जब आश्रय के मन में विषय को देखकर माहौल के द्वारा जो भी उसने अनुभव किए हैं, उस अनुभवों को वह शारीरिक क्रियाकलापों में अंगों के संचालन के द्वारा या शाब्दिक शब्दों के द्वारा अपने अनुभव को प्रस्तुत करता है। संचारी भाव पानी के बुलबुलों की तरह मन में बनते और फूटते रहते हैं, निश्चित माहौल पाकर ही यह संचारी भाव जागृत होते हैं। यानी कि किसी भी रस निष्पत्ति के लिए इन चारों अंगों का होना आवश्यक है।